हेलो दोस्तों नमस्कार, आज हम बात करने वाले हैं और नीडा टैबलेट के बारे में, इसकी मैनिफेर्चरिंग एरिस्टो फार्मसूट का प्राइवेट लिट्रेट करता है, इसका सोल नेम और्डेना जौल पांसमजी है, इसका उप्योगम, बेक्टियल संक्रमण, योनी म सूजन, अमियावासिस, DRTS, ट्राइक्रोमेनिसिस, बेक्टियल बेजाइनिसिस, मसूडों में खूनाना, मल में खूनाना, दात में दर्द, पेचिस हो, दस्त हो, इसमें काम आने वाली टैबलेट है, अब हम जानेंगे बेक्टियल संक्रमण कहते किसे हैं, मानों सरीर में को कई परकार के बेक्टियरिया अच्छे स्वास्त के लिए आवश्चक होते हैं, लेकिन कभी-कभी वे संक्रमण का कारड़ बन सकते हैं, अमियावासिस, किसा किसे हैं, यह परजीवी से होने वाला संक्रमण है, यह प्रोजोर्ट्यन, एटीम, पीमा, हर्ष्ट्योलिक या इ हिस्ट्योलिक का नामक परजीवी की वज़ा से होता है, वैसे तो यह किसी भी बिमारी से हो सकता है, लेकिन यह उन लोगों में सबसे आम हैं, जो विकासिल देशों में रहते हैं, जहां अच्छी स्वास्ता नहीं है, यह स्वास्तिया उन्हें भी हो सकती है, जो इन विकास और नहीं पाए जाते आम यवासिस के लचण में धीला मल पेट में एठन पेट दर सामिल होते हैं कि ट्राकाई मोनाइसिस कहते कि से यह एक ट्रिक के नाम से जाना जाता है यह योण संच्रिस संक्रम्ण है ट्राइको मॉनोस वेजिनलस नामक एक कोश्ड़का प्रजोटोवा के कारण होता है यह पज़ुटोवा संभोग के दोरान एक संक्रमित जैक्ति से दूसरे जैक्ति में स्थांतित होता है महिलाओं में यह संक्रम्ण समान्य निचले जन्नन अंगो या और फुर्सों में मूत माल को प्रवावित करता है अब बात कर लेते हैं सके साइड एफेक् ले अथा कोई सीवी दवा लेने से पहले किसी डौटर या चीकसर से परामबर साथ से ले अन्य था कोई भी दवा ना ले धन्यवाल